दर्शकों, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि शुक्रवार के दिन हम क्या खाकर घर से निकलें, शुक्रवार के दिन कौन से देवी देवता व भगवान को पूजने की अधिक मान्यता है, शुक्रवार के दिन कौन से रंग के वस्त्र पहने, शुक्रवार के दिन कौन से मंत्र का जाप करें, यह सब जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो आप हमारे साथ अंत तक बने रहें। तो शुक्रवार के दिन क्या खाकर जाना चाहिए? शुक्रवार के दिन बाहर निकलने से पहले दही और चीनी खाकर निकलना चाहिए। ऐसा करने से हर कार्य सफलतापूर्वक हो जाएगा। शुक्रवार का कौन सा भगवान है? शुक्र शुक्रवार माँ लक्ष्मी और शुक्रदेव का दिन है। शुक्रवार के दिन लक्ष्मी पूजन से जीवन में कभी भी सुख सुविधा की कमी नहीं रहती है। इसके साथ ही शुक्र ग्रह की शुभता से सौंदर्य में निखार, ऐश्वर्य, कीर्ति और धन दौलत प्राप्त होती है। शनिवार शनिदेव को समर्पित है। आगे शुक्रवार के दिन किस देवता की पूजा करनी चाहिए? शुक्रवार का दिन देवी लक्ष्मी और शुक्रदेव को समर्पित है। शुक्रवार को देवी लक्ष्मी की पूजा करने से जीवन में समृद्धि और प्रसन्नता से भरा रहता है। साथ ही शुक्र ग्रह की शुभता से जीवन में सुंदरता, धन, प्रसिद्धि और समृद्धि आती है। शुक्रवार को कौन सा कलर शुभ होता है? शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी और शुक्रदेव को समर्पित है। इस दिन सफ़ेद, गुलाबी सभी रंगों का मिक्स प्रिंटेड रंग के कपड़े पहनना बहुत शुभ माना जाता है। ऐसा करने से कुंडली में भौतिक सुख सुविधा के स्वामी शुक्र की स्थिति मजबूत रहती है और जीवन में ऐश्वर्य और समृद्धि, धन और खुशी की प्राप्ति होती है। शुक्र का शुक्रवार के दिन भोजन में क्या खाना चाहिए? शुक्र <clears throat> शुक्रवार को दूध, खीर, रसगुल्ला, चना, गुड़, सेब और अनार खाने को शुभ माना गया है। शुक्र को बलवान बनाने के लिए शुक्रवार के दिन चांदी के तार को आग में गर्म करके दूध में डालें और इस दूध को पिएं। शुक्रवार का हिंदू देवता कौन है? माँ लक्ष्मी, संतोषी माँ, अन्नपूर्णेश्वरी और दुर्गा को समर्पित है। इस दिन मिठाइयाँ बांटी जाती हैं। व्रत रखने वाले भक्त रात को भोजन करना सुनिश्चित करते हैं। शुक्रवार या शुक्रवार शक्ति हिंदू धर्म में देवी माँ और शुक्र का शुक्र समर्पित है। शुक्रवार को कौन सा मंत्र पढ़ना चाहिए? ओम सर्वबाधा विनिर्मुक्तो धनदान सुतान्वित मनस्यो मत्स्य प्रसादेन भवस्यति न संशय। प्रसीद है ओम श्रीम ह्रीं श्रीम महालक्ष्मी नमः। इस मंत्र का आप कम से कम ग्यारह बार जाप करें तो आपका दिन शुभ एवं मंगलमय रहने वाला है।
संतोषी माता के व्रत में शाम को क्या खाएं? संतोषी माता के व्रत में कौन कौन से फल खाने चाहिए? शुक्रवार व्रत के दौरान शाम में एक समय भोजन ग्रहण करना चाहिए। इस दिन खट्टे फल और सब्जी आदि का सेवन नहीं करना चाहिए। आप फल, दूध, गुड़ और चना हलवा आदि का सेवन कर सकते हैं। शुक्रवार को कौन से कपड़े पहनने चाहिए? शुक्र हल्के रंग जैसे हल्का पीला, हल्का गुलाबी या सफ़ेद से मेल खाता है। शुक्रवार के दिन सफ़ेद, गुलाबी या नीले रंग के कपड़े पहनना महिलाओं के लिए और कलाकारों के लिए विशेष लाभकारी होता है। क्योंकि शुक्र एक स्त्री ग्रह है, इसीलिए यह प्रेम से जुड़ा है। शुक्रवार के दिन क्या दान करना चाहिए? शुक्रवार को माँ लक्ष्मी की विधिवत पूजा की जाती है। उनकी, उनको उनकी पसंदीदा चीज़ें जैसे कमलगट्टा, लाल फूल, सफ़ेद मिठाई या खीर अर्पित किया जाता है। इसके बाद अगर आप सफ़ेद वस्त्र का दान करें तो यह बहुत शुभ माना जाता है। दही, शुक्रवार को दही का दान करना बहुत शुभ माना गया है। शुक्रवार का क्या महत्व है? सनातन धर्म में शुक्रवार का दिन माँ लक्ष्मी को समर्पित है। इस दिन माँ लक्ष्मी की विधि पूर्वक पूजा व्रत करने से व्यक्ति के जीवन में सुख समृद्धि बनी रहती है और धन का लाभ मिलता है। मान्यता के अनुसार शुक्रवार के दिन कुछ कार्यों को करने की मनाही है, जिनको करने से माँ लक्ष्मी साधक से रुष्ट हो जाती हैं। शुक्रवार को यात्रा में क्या खाना चाहिए? शुक्रवार को दही या उससे बने पदार्थ का सेवन करके यात्रा करने से अनुकूलता आती है। शुक्रवार, शुक्र के दिन क्या करें? आप हरे कपड़े पहनकर दर्पण का, दर्पण में मुंह देखकर खुद को याद दिलाकर शुक्र का सम्मान कर सकते हैं। आप कितने सुंदर और प्रिय हैं। शुक्रवार एक शुभ दिन है। शुक्रवार का दिन विवाहित महिलाओं के लिए महत्वपूर्ण होता है और वे उस दिन देवी देवताओं की पूजा करती हैं। शुक्रवार को क्या ना खाएं? खट्टी चीज़ों से परहेज करें। शुक्रवार के दिन खट्टी चीज़ें नहीं खानी चाहिए। मान्यता है कि शुक्रवार के दिन व्रत रखकर यदि खट्टी चीज़ों का सेवन किया जाता है तो इससे अकस्मात दुर्घटना का खतरा बढ़ जाता है। इसके साथ ही इस दिन पिशाची और निशाचरों की कर्म से भी दूरी बनाएं। शुक्रवार के दिन कौन सा दान करना चाहिए? शुक्रवार के दिन गुड़ दान करने से घर में सुख समृद्धि खुशहाली का आगमन होता है। अगर आप वैवाहिक जीवन सुखमय चाहते हैं तो शुक्रवार के दिन विवाहित स्त्रियां को चूड़ियां का दान करें। शुक्रवार को लक्ष्मी जी को कैसे प्रसन्न करें? स्नान आदि के बाद साफ कपड़े पहनकर आसन पर बैठकर माँ लक्ष्मी के मंत्र का जाप करें। मंत्र है ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलाय प्रसीद प्रसीद श्रीम ह्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमः। इस मंत्र का कम से कम ग्यारह बार जाप करें।
तो ये रहे शुक्रवार को कौन सा टोटका करना चाहिए। शुक्रवार रात गुलाबी कपड़े पहनकर माता लक्ष्मी की प्रतिमा या तस्वीर के सामने एम ह्रीम श्रीम अष्टलक्ष्मी ह्रीम सिद्धमय मम ग्रहे आगाच्छा गच्छ नमः स्वाहा मंत्र का 108 बार जप करें और श्री लक्ष्मी सूक्त का पाठ करें। ऐसा करने से माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होगा और धन संबंधी समस्याओं से मुक्ति मिलेगी। शुक्रवार की रात को क्या ना करें। शुक्रवार की शुक्रवार की रात को क्या करें? शुक्रवार की रात श्री लक्ष्मी सूक्त का भी पाठ करें। शुक्रवार की मध्यरात्रि अष्टलक्ष्मी को लक्ष्मी जी का आठवां स्वरूप उनकी पूजा करें। श्री यंत्र रखें, घी के आठ दीपक जलाएं, गुलाब सुगंध वाली धूप बत्ती जले या सफ़ेद मिठाई का भोग लगाएं। साथ ही कनक धारा स्त्रोत का पाठ करें। शुक्रवार के दिन क्या खरीदना शुभ होता है? शुक्रवार के दिन संगीत, सजावट, कला, सौंदर्य और गेट्स का सामान खरीदना शुभ माना जाता है। इसके अलावा आप सफ़ेद या सिल्वर कलर के वाहन और नए कपड़े भी खरीद सकते हैं। मान्यता है कि इन चीज़ों को खरीदने से परिवार पर माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। तो दर्शकों, ये रहे शुक्रवार के उपाय और कुछ टोटके। आपने अगर हमारी वीडियो को देखा है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हमारा आपको ये उपाय शुक्रवार के कैसे लगे। अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। राधे राधे, जय श्री राधे।